पाली में लिखी हुई किताबों का संस्किर्ट में अनुबाद हुआ लेकिन संस्किर्ट की किताबों का पाली में अनुबाद नहीं हुआ है क्या होगा? बहुत अच्छा सोद किया हुए सर आपका बहुजन टीवी में बहुत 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 आपका स्वागत है सर मैं यह जानना चाहूंगा कि बहुत सालों से एक बात को दिमाग में आ रहे हैं और सुनने को भी मिलती है कि संस्कृत भाषा क्या संस्कृत भाषा पहले आई थी या पाली भाषा यह तो बात भाई अजुबा है अजुबा इसलिए है कि प्राकिर्ट का मतलब होता है ओरिजिनल नेचुरल प्राकिर्ट और संस्कृत का मतलब होता है कि उसका संस्कार किया हुआ संस्कृत का मतलब संस्कार किया हुआ तो किसका संस्कार किया हुआ प्राकिर्ट का ओरिजिनल का इसलिए संस्कृत बात की भाषा है प्राकिर्ट पहले की भाषा है यहीं कारण है कि पाली में लिखी हुई किताबों का संस्किर्ट में अनुबाद हुआ लेकिन संस्किर्ट की किताबों का पाली में अनुबाद नहीं हुआ क्या होगा इसलिए कि पाली प्राचीन भासा है और पाली भी प्राकिर्ट का ही एक रूप है पाली कोई दूसरी भासा नहीं है बलकि प्राकिर्ट का ही एक रूप है इसलिए प्राकिर्ट भासा प्राचीन है संस्कृत से इसा से पहले संस्कृत में लिखा हुआ कोई अभिलेक, सिलालेक, तामरपत हमनों के पास एक भी सबुत नहीं मिलता है जो इसा से पहले का हो और संस्कृत में लिखा हुआ हो जो भी सबुत हमनों को मिलते हैं ओ बाद मिलते हैं इसा के बाद मिलते हैं संस्कृत में लिखा हुआ सिलालेक और ओ जो संस्कृत में लिखे हुए सिलालेक हैं ओ कहां मिलते है समराट असोक के सिलालेख पर लिखा हुआ मिलता है उस पर पहले से ही प्राकिर्थ भासा में असोक का सिलालेख लिखा हुआ है उसी पर संस्कृत का सिलालेख है प्राकिर्थ भाषा यानि की पाली भाषा नहीं प्राकिर्थ भाषा का एक रूप है पाली भाषा तो प्राकिर भाषा पहले आई थी फिर पाली आई थी और उसके बाद प्राकृत का ही एक पार्ट है जैसे हिंदी की कई बोलियां है प्रिभासा आओ धी उसी तरह और अस्थानिय उसका बोली थी पाली प्राकृत का तो इस पाली भाषा को अंदाजन कितने साल हो चुके हैं सतावदी इसापूर्व में तो गौतम बुद्ध ही थे जिनके जिनकी सिक्षाएं पाली प्राकृत में हैं लेकिन उसके पहले भी प्राकृत का अस्तित्व था क्योंकि भासा रातो रात जनम नहीं लेती है और बुद्ध जिस भासा का प्रियो करते हैं ऐसा नहीं है कि पहले प्रम्परा रही है आप देखेगा कि सिंदु गाटी सभिता के जो सील मिलते हैं मुहरे मिलती हैं उन मुहरों पर जो लिखावट है उस लिखावट में करीब 30% लिखावट समराट अशोक की लिखावट से मिलती जुलती है जी मिलती जुलती है आप जो समराट अशोक की बात कर रहे हैं समराट अशोक के काल में भी पाली भाषा चलती थी या संस्कीत चलती थी उसके समय में शिर्फ प्राकिर्ट भासा का प्रचलन था और प्राकिर्ट ही मौर्ज काल की समराट असोक के समय की राज भासा थी कि जैसें झल讲 यह सब्सक्राइब आर्ट भाखाय उस्के जितने और भी आउडर हैं। यह उने लिख्वाये हैं। विद्व क picture होता है तो गIGHTम भुद॥ में 276 साल हो चुखे है। क्या गौतम बुद्ध के टाइम पीरिड से भी पहले पाली भाशा थी बिलकुल थी कितने साल पहले अंदाजन अब तो आपको एक एक जाम्पुल से हम बताए कि कोई भिभासा रातो रात पैदा नहीं होती है उसकी लंबी प्रमपरा होती है अचानक बुद्ध थोड़े पा देख रहे हैं वह 28 वे बुद्ध थे तो क्या 27 बुद्ध जो पहले हुए थे वह भी पाली भाशा में रहे होंगे नहीं कि आप इन बुद्धों की जो कि श्रिंखला है उसके नाम पर विचार किजिएगा तो आप देखिएगा कि जैसे जैसे हम लोग गौतम बुद्ध से पीछे की और जा रहे हैं तो देखते हैं हम लोग की जो 23 बुद्ध हैं 24 बुद्ध हैं तढहंकर बुद्ध एक तढहंकर बुद्ध थे तो यह जो नाम है यह लगभग द्रगन भासाओं से मिलती जूलती है इसलिए यह नहीं कहा जा सकता है कि 28 बुद के समय में भी इसी द Keyindoode में प्राकित भासा थी लेकिन प्राकित भासा की मिलत परमपरा पुराशर में है पुरानी अच्छा जब बुद्ध बूद 28 बे बुद्ध की जो बात नहीं करता ओं किंकि बहुत साहइट में बहूत तोड़ म了 है और बहुत सारा मिलावत है इस लिए बहुत साहित भी इस लिए आंख बंद कर करके विष्वास करने कि चीज नहीं आइसी नहीं ऐसा हुए है या लोगों उसमें कुछ और चीट डाल दियो तो मिलावत पहले से थी या की गई है अब की गई की गई है इसलिए अब इससे अनमान कर सकते हैं कि फाहियान जब भारत आये थे तो आये थे गौतम बुद्ध का मुल टेक्स पढ़ने के लिए कि मुल रुप से उन्होंने क्या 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 सि पार्त आपा आये व सकते हैं वह पहले लुप हुचका थे आपा पत लचे जमाने में मैं मत्रुप से नहीं आप अन्दाजा कर सकते हैं कि वह साहित का बहुत पहले लुप हुचुका थाई आपने फायान की बात कि कि वो चोथे दशक में आये थे चोथी सताअब्दी ृधारत में जो बुद्द्दिम को निकाला गया खोजा गया वो कौनसी सताअब्दी में और कौनसे संब के आये थे और किसनी इकिया थए आपका मतलब नहीं समझे है। महावीर जी समकालीन थे पुद्ध के, क्या वो भी इसी भाषा को प्रियोग किया करते थे। महावीर की विभासा प्रकृति ही थी। जितने हम लोगं के पुरा तात्विक शबूत के मिलते हैं, उतने पुरा तात्विक लिखित सबूत तो आप की राए में कौन सा धम या धरम स्रेष्ट होगा। की डेट में जो स्रेश्ट है अगर मेलावट हता दी जाए तो सारी आज की तारीख में पूरे इतिहास में देखिएगा तो असल में एक गरवड़ी यह हो गई कि बुध के धाम को लोगों ने धर्म समझ लिया जी रिलीजन जबकि बुध का धाम रिलीजन है ही नहीं इसका प इवनानी भासा में धर्म का टांसलेशन करवाया है तो उन्होंने क्या टांसलेशन करवाया है इवसेविया और इवसेविया का अर्थ इवनानी भासा में धर्म रिलीजन होता ही नहीं है इसलिए बुध का जो धर्म है जो धर्म है धर्म है ही नहीं इसलिए आप पूछ रह दोनों में अर्थ में विचारों के मामले में बुद्ध का जो धम है और अगर हम धरम की बात करें तो अपने आपने धम की तो आपने बता दिया कि धर में प्रवर्तित हुआ तो इसमें बहुत सारी खामिया आई और बहुत ही बदनाम हुआ तो ओ ऐसे संदेश थे जो दूर दूर तक आप देख रहे हैं दुनिया में उनके विचार फैले कोरिया जपान चाइना स्रिलंका बर्मा